सो हेलो बच्चों पार्टी, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर and we are here with another video. और यहाँ पे हम आपके लेके एक मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो, ठीक है, जो रहने वाली है बीएड के रिलेटेड, ठीक है, जैसे आप सबको दिख गया है यहाँ पे, ठीक है। और इससे पहले मैंने जो है एक वीडियो अपलोड करा था जिसमें था कि प्राइवेट कॉलेजेस के रिलेटेड था, ठीक है। और ये जो हमारा है ये रहने वाला है मेन कैंपस, ठीक है, और ये रहेगा यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर, ठीक है। तो अगर कोई बीएड के लिए करना चाहता है कोई बच्चा तो वो अप्लाई कर सकता है, ठीक है। अभी इसकी थर्टीन्थ ऑफ जैन तक जो है वो लास्ट डेट है, ठीक है। तो यहाँ पे पहले तो बहुत सारे बच्चों को कन्फ्यूज़न है, ठीक है, तो वो मैं दूर करना चाहता हूँ, ठीक है। और वो कन्फ्यूज़न क्या है कि बच्चों को जो है वो डी डी ई जो होता है हमारा और जो रेगुलर होता है, ठीक है, यानी जो एफिलिएटेड हमारे कॉलेज होते हैं, ठीक है, उसके बीच में और डी डी के बीच में क्या अंतर है, ठीक है। तो एफिलिएटेड हमारे क्या होते हैं, प्राइवेट कॉलेजेस होते हैं, ठीक है। जो प्राइवेट कॉलेजेस होते हैं ये क्या होते हैं, एफिलिएटेड होते हैं हमारे यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर से, ठीक है, ये kashmiruniversity से। अब डीडी क्या है, एक डायरेक्टोरेट ऑफ डिस्टेंस एजुकेशन, ठीक है, और ये डिपार्टमेंट होता है अंडर kashmiruniversity के अंदर आता है ये भी, ठीक है। अब ये जो कॉलेजेस हैं ये सारे के सारे एफिलिएटेड होते हैं किससे, जो मेन यूनिवर्सिटी है, ठीक है। और इनमें क्या होता है, अंतर क्या होता है डीडी और इसमें, ये बहुत सारे बच्चों को पता नहीं चल रहा था। तो देखो पहली बात तो क्या होता है कि जो डीडी होता है ना, एक टाइप का डिस्टेंस मोड होता है, आपको घर पे बैठ के पढ़ना होता है, ठीक है, एक टाइप का सेल्फ स्टडी होता है आपका, ठीक है। तो आपको सिर्फ किस लिए जाना है कॉलेज, जब आपका क्या होता है टीचिंग प्रैक्टिस होता है, ठीक है, आपने देखा होगा टीचिंग प्रैक्टिस होती है आपकी, ठीक है। फिर एक और होता है आपका जिसमें इंटर्नशिप होती है आपकी, ठीक है, उसके लिए जाना होता है, जिसमें आप विजिट करते हो, ठीक है, हाई स्कूल को, हाई सेकेंडरी स्कूल, नर्सरी, ठीक है, डाइट को विजिट करते हो, या फिर जो हमारा स्टेट इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन होता है जिसको अभी एस सी आर टी बोलते हैं हम, ठीक है, तो वहाँ पे आपको विजिट करना होता है, ठीक है। तो तभी आपको जो है वो यूनिवर्सिटी जाना होता है। फिर आपको एक सुपरवाइज़र अलॉट किया जाता है, वो आपके साथ होता है, एंड then आपको चीज़ें करी जाती हैं, ठीक है। उसके बाद टीचिंग प्रैक्टिस होती है, आपको तभी जाना होता है, और जब आपके एग्ज़ाम होते हैं, ठीक है, और प्लस जब आपके क्या होंगे इंटरनल असाइनमेंट या असेसमेंट जो आपके टेस्ट होते हैं, ठीक है, तो तभी आपको जाना होता है। बाकी इसमें आपको घर पे बैठ के पढ़ना होता है, इसीलिए डिस्टेंस मोड का क्या मतलब होता है, यही तो होता है डिस्टेंस मोड का। तो यहाँ पे रेगुलर कोई वर्क नहीं होता, ठीक है, क्लास वर्क नहीं होता, ठीक है, लेकिन हाँ मिनिमम थर्टी डेज़ के लिए आपको जाना पड़ता है वहाँ पे, ठीक है। तो एफिलिएटेड और प्राइवेट कॉलेजेस की बात करें तो यहाँ पे क्या होता है कि आप सबको पता होगा कि यहाँ पे आपको रेगुलर जाना पड़ता है, एक जर्नल है, ठीक है, जैसे आप गवर्नमेंट कॉलेज में जाते हो ना, वैसे आपको सिमिलर डे बाई डे आपको डेली जाना पड़ता है, रेगुलर यहाँ पे वर्क होता है, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, रेगुलर क्लास वर्क होता है। उसके बाद जो आपकी टीचिंग प्रैक्टिस होती है वो तो आपकी होती ही होती है। बाकी आपको यही अंतर है कि इसमें रेगुलर नहीं जाना पड़ता डीडी में, लेकिन यहाँ पे आपको रेगुलर जो है वो कॉलेज जाना पड़ता है, ठीक है। बाकी क्या होता है कि अगर बर्डन की बात करें दोनों के बीच में, तो सबसे ज़्यादा अगर बर्डन देखा जाए तो जो हमारा डीडी होता है ना, इसमें बर्डन कम होता है एज़ कंपेयर टू ये जो एफिलिएटेड और प्राइवेट कॉलेज होते हैं।
और इससे भी ज़्यादा बर्डन कहाँ होता है? गवर्नमेंट कॉलेज में, ठीक है, जो जी सी ओ ई होते हैं हमारे, जो बी एड ऑफर करते हैं, ठीक है, वहाँ पे ज़्यादा बर्डन होता है सबसे ज़्यादा, उससे कम होता है जो प्राइवेट और एफिलेटेड कॉलेजेस होते हैं हमारे, और उसके बाद डी डी में होता है सबसे कम। बस फ़र्क इतना है, ठीक है। बाकी जो एफिलेटेड कॉलेजेस होते हैं इनके पेपर तो आप सभी के जो हैं वो कहाँ होते हैं। और बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे कि क्या ये जो कॉलेजेस आते हैं जो बीएड का प्राइवेट कॉलेजेस हैं, तो ये एनसीटी की मान्यता है इनको, यानी एनसीटी की जो है इनको एफिलिएशन है या उससे पर मान्यता समझ सकते हो आप, तो है कि नहीं है। तो बच्चों देखो ध्यान से सुनो, जो भी कॉलेजेस होते हैं ना, अगर वो एफिलेटेड होंगे ना, अगर वो एफिलेटेड हैं kashmiruniversity से, तो इट मीन्स वो एनसीटी से मान्यता मिली हुई है उनको, तभी वो एफिलेटेड है, ठीक है, क्योंकि kashmiruniversity आप सबको पता है मेन यूनिवर्सिटी है। तो ये था आपका कन्फ्यूज़न और आई होप का आपको दूर हो चुका होगा कि क्या क्या होता है, अंतर क्या है डीडी में जो डायरेक्टोरेट ऑफ डिस्टेंस एजुकेशन में बीएड करना चाहते हैं और जो प्राइवेट और एफिलेटेड से बीएड करना चाहते हैं, ठीक है। उसके बाद रेगुलर का तो जे ओ सी जो एडमिशन होता है हमारा श्रीनगर में, या फिर जो हमारा सी आर सी होता है, ठीक है, कंपोजिट रीजनल सेंटर में जो होता है, तो इसका एडमिशन तो आपका जे के बोब की साइड से होता है, आपको सबको पता होगा। जे के बोब जो है वो एग्जाम कंडक्ट करता है आपका, ठीक है। उसके बाद आपकी मेरिट लिस्ट बनती है, ठीक है, प्रोविजनल मेरिट लिस्ट बनती है, फिर आपका जाके क्या होता है, काउंसलिंग होता है, आप सबको पता होगा। और काउंसलिंग के बाद आपको कहीं पे जो है वो एडमिशन लिस्ट की जो है वो जारी होती है, जिसमें आपका नाम होता है, ठीक है, फिर आप कहीं जाके एडमिशन लेते हो, ठीक है। और ये टोटली बेस्ड ऑन द जो भी आपने एंट्रेंस होता है, जो सी ई टी होता है, कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होता है, तो उसमें आप जो भी मार्क्स लाते हो उसके बेस्ड पर आपकी एडमिशन होती है, ये आप सबको पता है। एक तो जी सी ओ हमारा जम्मू में है, एक जी सी ओ श्रीनगर कश्मीर में है, ठीक है, और एक सी आर सी है कंपोजिट रीजनल सेंटर। तो आशा करता हूँ कि आपके जो भी डाउट्स थे वो इस वीडियो के अंदर क्लियर हो चुके होंगे, ठीक है। तो अभी हम देखेंगे ये एक नया नोटिस आया जिसमें क्या होगा कि आप मेन कैंपस जो है या South campus जो है, ठीक है, यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर का सेशन 2023 से 25 के लिए एडमिशन का नोटिस आउट हो चुका है, ठीक है। और जो भी बच्चे एडमिशन लेना चाहते हैं, ठीक है, prescribe format admitting from the eligible candidate of Kashmir and Ladakh for admission to two year B Ed programme, session दे रखा है ये, ठीक है, एट डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन, ठीक है, main campus and south campus university of Kashmir. तो कैंडिडेट्स अप्लाइंग जो इस कोर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं शुड हैव क्या होना चाहिए, क्वालिफाइड होना चाहिए उनका बीए या बीएससी जो भी आपका बैचलर डिग्री है वो होना चाहिए, ठीक है। और पैटर्न ten plus two plus three at least आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए जनरल कैटेगरी वालों, और जो रिजर्व कैटेगरी वाले हैं जैसे एस सी एस टी, अगर कोई और कैटेगरी है, ओ बी सी हो गया, ठीक है, या पी एस पी हो गया, आर बी हो गया, ठीक है, ए एल सी हो गया, कोई भी आपकी कैटेगरी है तो उनके लिए फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स चाहिए, अब तो आप एलिजिबल हो, ठीक है। और या फिर किसी भी यूनिवर्सिटी से हो सकता है, या तो यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर से आपने बीए करा हुआ है, यानी B Ed B sorry B S C, यानी आपका बैचलर जो भी कोर्स है वो डिग्री जहाँ से भी करा होगा, ठीक है, या फिर कहीं और रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, ठीक है, कंसीडर्ड एज इक्विवेलेंट होगा, ठीक है। तो दिक्कत नहीं है कि जैसे कुछ बच्चे होते हैं ना वो सोचेंगे कि हमने kashmiruniversity से कोई कोर्स नहीं करा तो यानी जो हमारा बैचलर डिग्री था वो वहाँ से नहीं है तो क्या हमें मिलेगी, मिलेगी, ठीक है। उसके बाद graduate teachers under ten plus two plus two scheme with minimum two years teaching programme Sorry teaching experience in government government recognized private schools are also eligible to apply for the work program. तो अगर कोई टीचर लगा हुआ है, ठीक है, ग्रेजुएट टीचर लगे हुए हैं अगर कोई, जिनको चाहिए कि हमें बीएड करनी है, तो वो भी जो है वो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उनका पैटर्न अगर इस पैटर्न के हिसाब से वो लगे हुए हैं, ठीक है, जैसे ten plus two plus two के बेस पे। और उनके पास क्या होना चाहिए, मिनिमम टू इयर्स का क्या होना चाहिए, टीचिंग एक्सपीरियंस होना चाहिए, और वो भी एलिजिबल है, ये मैंने आपको बता दिया। और पोस्ट ग्रेजुएट कैंडिडेट्स, उनके भी एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए जनरल वालों के लिए, और फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स होने चाहिए कैटेगरी वालों के। किसी भी उसमें चलेगा, विषय में चलेगा, यानी डिसिप्लिन में चलेगा, जो भी आपका होगा, ठीक है, चाहे वो आर्ट्स के सब्जेक्ट में है, चाहे वो आपने साइंस के सब्जेक्ट में करा हुआ है, तो वो भी एलिजिबल है एडमिशन के लिए। उसके बाद देखो इंपॉर्टेंट डेट्स रखी हैं, फोर्टीन दिसंबर से लेके ये चलेगा थर्टीन जैन तक आपका एडमिशन होने वाला है, ठीक है। उसके बाद submission of online application forms, तो ये मैंने आपको बताया कि आपको साइट पे विजिट करना है, ठीक है। सिंपली आप kashmiruniversity लिखो, उसके नीचे चले जाओ आप, ठीक है। तो वहाँ पे आपको तो डायरेक्टली तो पहली बात तो आपको वहाँ पे दिख जाता है क्या, ये नोटिफिकेशन दिख जाएगा आपको। लेकिन आपको क्या करना है, वहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखेंगे, ठीक है। एक तो आपको दिखेगा यहाँ पे नोटिफिकेशन का, ठीक है, और इसके ऐसे करके गैप होगा ऐसे करके, और यहाँ पे लिखा होगा एडमिशन का, ठीक है। वो आपने इस पर टैप कर देना जब इसकी अभी चल रहे हैं इसके फॉर्म, ठीक है। तो आप एडमिशन वाले पे टैप करो और वहाँ पे अपना रजिस्टर करो, ठीक है। और उसके बाद सिंपल है, आप अपने मोबाइल फ़ोन से दो तीन मिनट के अंदर फॉर्म जो है वो फिल कर सकते हो, ठीक है, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं। और फोटो वगैरह की अपलोड करने की दिक्कत होती है, जिसमें क्या होता है कि बच्चों को साइज़ कम चाहिए होता है, तो साइज़ आप आसानी से कर सकते हो यार। Resize pixel dot com site पे जाओ, वहाँ पे अपना फ़ोटो अपलोड करो, जितना साइज़ चाहिए वहाँ से आप उस हिसाब से कर सकते हो, ठीक है। And candidates need to register, ये देखो मैंने आपको बता दिया, आपको रजिस्टर करना होगा। फिर उसके बाद आपको एक यूज़र आईडी एंड पासवर्ड मिल जाएगा, ठीक है, यूज़र नेम और पासवर्ड मिल जाएगा। और उसके बाद जब रजिस्ट्रेशन हो जाएगी फिर लॉगिन करना है आपको, और फिर आपको फॉर्म जो है वो फिल करना है, ठीक है। और रजिस्ट्रेशन नंबर, ये लास्ट में भी मैं बच्चे पूछ रहे थे, तो रजिस्ट्रेशन नंबर आपका लास्ट क्वालिफाइंग एग्जाम का होगा, ठीक है, आता है। जैसे आप लॉगिन करोगे ना, तो लॉगिन करने के बाद आपका जो पहला ही स्टेप आएगा वो आएगा रजिस्ट्रेशन नंबर। तो रजिस्ट्रेशन नंबर आपका क्या होगा, लास्ट क्वालिफाइंग एग्जाम जो भी आपका है, ठीक है, लास्ट। अगर पीजी है तो पीजी का लिखोगे, ठीक है, और जो भी आपका कोर्स होगा लास्ट, उसका आपने क्या कर देना है, रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे इंटर कर देना है। फिर उसके बाद इंटर द रिक्वायर्ड डिटेल, फिर उसके बाद आपका फोटो मांगेंगे, passport size photograph and click next. Upload आपको करने हैं ओरिजिनल, ठीक है, और ये आपको जो भी सर्टिफिकेट्स हैं इनको आपको वहाँ पे अपलोड करना है, पीजी के भी अगर है तो वो भी, ठीक है। और कैटेगरी अगर है किसी की, ठीक है, इफ़ एनी है, तो वो आपका चलेगा तहसीलदार का, आप सबको पता है, ठीक है। तो वो आपको जो है वो वहाँ पे सबमिट करना होगा, ठीक है, क्योंकि इसका अगर आप बेनिफिट लेना चाहते हो कैटेगरी का, तो फिर आपको अप्लाई यानी उसका भी आपको एविडेंस जो है वो सबमिट करना पड़ेगा। बिफोर क्लिकिंग सबमिट बटन आपने चेक कर लेना है कि क्या आपने जो भी इन्फॉर्मेशन फिल करा है वो सही है कि नहीं है, ठीक है। उसके बाद आप प्रिंट आउट ले लो एंड जो भी आईडी है उसको सेव कर लो। तो सेव तो रहता है, वैसे आपको कंफर्मेशन का मेल आ जाता है, ठीक है। और आपको सेवन फिफ्टी जो है वो फ़ी पे करनी है, ठीक है।
और ऑनलाइन मोड से आप कर, करोगे, ठीक है, और नॉन रिफंडेबल है ये फ़ी, ठीक है। तो देखो जैसे लास्ट वीडियो के अंदर मैंने बताया था जब प्राइवेट वालों का एडमिशन का नोटिस आया था तो सिमिलर प्रोसीजर इसी में भी है, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है उसमें भी, ठीक है। उसके बाद एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे रखी है कुछ यहाँ पे, the candidate must check the status of their application after three days. तीन दिन के बाद आपको अपना स्टेटस चेक करना है, ठीक है, क्या अगर आपका, क्या आपका फॉर्म एक्सेप्ट हुआ है कि नहीं हुआ, ठीक है। और अगर नहीं हुआ है, ठीक है, नॉट अपलोडेड, तो कंटेक्ट करना है आपको किसको, कंसर्न जे के बैंक को ब्रांच को कर सकते हो, या फिर डीन कॉलेज डेवलपमेंट काउंसिल जो है हमारी, ठीक है, वहीं kashmiruniversity के अंदर, तो आपको वहाँ पे अप्रोच करना पड़ेगा, ठीक है। और Application form अगर इनकम्प्लीट रहता है आपका विद एनी रिस्पेक्ट, यानी इन एनी रिस्पेक्ट, किसी भी कोई भी चीज़ आप वहाँ पे नहीं भर, जैसे आप अपने आपने ऊपर क्या करा, कैटेगरी फिल कर दिया कि यस कैटेगरी है मेरे पास, और कैटेगरी का आपने जो डॉक्यूमेंट था वो अपलोड नहीं करा, तो फिर भी आपका जो है वो क्या हो जाएगा कि आपकी एडमिशन नहीं होगी, यानी फर्दर आपको जो एडमिशन का प्रोसेसिंग है वो नहीं होगा कंटिन्यू। फिर candidate seeking admission under any reserve category, तो मैंने आपको बता दिया कि उनकी कैटेगरी सर्टिफिकेट की जो जेन्युइननेस है, यानी वो वैलिड होना चाहिए, ठीक है, जो भी आपकी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है, ठीक है, उसका होना चाहिए, और प्रॉपर जो डेट के हिसाब से वो प्रॉपर एकदम एक्यूरेट होना चाहिए, ऐसे कोई फाल्सीफाइड डॉक्यूमेंट तैयार मत कर लेना, ठीक है। उसके बाद admission to the course shall be strictly governed by the guidelines of NCT, तो ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो ये बहुत सारे बच्चों की दिक्कत रहती है कि एनसीटी एनसीटी, ठीक है। बाकी आपको यहाँ पे दे रखा है और फ़ोन नंबर दे रखा है ऑफिस का, ठीक है, इस पर भी आप कंटेक्ट कर सकते हो, पूछ सकते हो, या यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे चेक करते रहना आप, ठीक है, तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो दैट्स ऑल, एंड आशा करता हूँ कि आपको जो भी आपकी क्वेरीज थी वो इस वीडियो के अंदर कवर अप हो गई होंगी। लेकिन फिर भी अगर कोई दिक्कत रहती है आपको या कहीं पे दिक्कत आ रही है, कोई पता नहीं चल रहा, तो आप एक बार ज़रूर बताइएगा, ठीक है। बाकी और क्या बताना था मुझे, प्राइवेट हो गया, ये मेन कैंपस वाला आ गया, ठीक है, डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन, एंड ये रेगुलर वाला हो गया, ठीक है। बाकी बाकी आपको मैंने बता दिया डी डी उसमें क्या अंतर होता है, ठीक है। और फिर भी अगर कोई क्वेरी रहती है तो आप एक बार कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताइएगा। सो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, और जुड़े रहे हमारे साथ, ठीक है। कोई भी फर्दर नोटिफिकेशन आती है तो हम अपलोड कर देंगे और आपको पूरी जानकारी दे देंगे, ठीक है। सो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है आप लोगों ने, ठीक है, और ताकि जो भी वीडियो आए, ठीक है, आप तक आसानी से पहुँच जाए। सो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and have a good day.